Hey guys good morning welcome to the another day that is day 92 सबसे पहले गुड मॉर्निंग जय माता दी। मैं उठ चुकी हूँ, आपको टाइम भी दिखा देती देखो छः बजे उठी हूँ मैं। आज मैं काफ़ी दिन के बाद सुबह जल्दी उठने की कोशिश कर रही थी। तो जिसकी वजह से मुझे थोड़ा हेडेक भी था, क्योंकि रात को भी बहुत लेट ही सो पाते, कितना ही जल्दी कर लो, क्योंकि क्लासेस रात को तीन लेनी पड़ती है। अब हमारी जो है ना एकेडमी की क्लासेस वो आती हैं, रात को लेट आते हैं तो इस वजह से फिर रात को लेनी पड़ती हैं वो। तो फिर मैंने सुबह सबसे पहले देखो उठ तो गई थी मैं, आज उठते ही मैंने सोचा चाय बनाऊँगी और आपको बता देती हूँ, मेरे साथ पोपट तो सुबह ही हो गया था, दूध फट गया था, जबकि कल शाम को ही मंगवाया था, पता नहीं कैसे तो मैं सारी मार्केट में घूम के दस मिनट के अंदर इधर उधर से दूध लेके आई और फिर मैंने चाय बनाई। तो इस सब में मुझे जो है ना बीस पच्चीस मिनट लग गए, ख़राब हो गए बीस पच्चीस मिनट, लेकिन मैंने चाय बनाई क्योंकि सर में दर्द था भाई, आज काफ़ी दिन बाद उठी हूँ ना, होली के बाद से ऐसा ही चल रहा था। तो फिर मैंने ये बिस्किट रस और इसके साथ चाय ली, इतने मैंने माता रानी का एक दो भजन सुन लिया था और उसके बाद मैंने देखो यहाँ पे क्लास शुरू कर दी। तो क्लास में ले रही हूँ केमिस्ट्री की। भाई केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मेरी सबसे वीक, मुझे इलेक्ट्रॉन इधर से उधर करने में बड़ी दिक्कत आती है और कई लोगों की तो इतनी फेवरेट होती है, जिसकी फेवरेट हो वो प्लीज़ बताना यार, कैसे तुम लोग केमिस्ट्री को करते हो। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मेरे को इतनी बकवास लगती है, मतलब बकवास तो क्या, बकवास नहीं कहती भाई, कईयों को तो बहुत पसंद होती है ये। तो इसमें जो है ना न्यूक्लियोफिलिक इलेक्ट्रोफिलिक सबसे ज़्यादा खेल उनका कि कौन न्यूक्लियोफाइल है, कौन इलेक्ट्रोफाइल है, कौन लोन पेयर लेगा, कौन लोन पेयर देगा। तो ये है वैसे मतलब फिजिकल केमिस्ट्री और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो मैं बहुत अच्छे से कर लेती हूँ, वो तो मुझे अच्छी लगती है, मतलब पसंद आती है, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड फिजिक्स और मैथ का है। लेकिन कहीं ना कहीं ये केमिस्ट्री भी आती तो है मतलब, बट इतनी नहीं है। ऑर्गेनिक वाली तो मुझे बहुत ही रुला देती है। तो आज ये ऑर्गेनिक चली हुई थी भाई। ऑर्गेनिक में कार्बोकेटाइन, कार्बोएनाइन, इतनी इनकी स्टेबिलिटी और पता नहीं क्या क्या उड़ रहे हैं। तो ये कहाँ से करने हैं मैं आपको बता देती हूँ, मैंने कहाँ से की है, मतलब जो मैम करा रही है। तो ये जो है ना एन सी ई आर टी की रिएक्शंस करनी होती है, बट टीजीटी के लेवल पे आपको इतनी ज़्यादा नहीं करनी है। टीजीटी के लेवल पे तो मैम ने हमें ये बोला था सिर्फ आपको ये आइडिया रखना है कि कहाँ पे मार्कोनिकॉफ रूल लगेगा, कहाँ पे एंटी मार्कोनिक लगेगा। ये रूल होता है ना कि जहाँ पर हाइड्रोजन ज़्यादा होते हैं वहाँ पे जाके न्यूक्लियोफाइल, कम हाइड्रोजन वाले पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है, वो तो होता है मार्कोनिकॉफ। और परऑक्साइड की प्रेजेंस में कुछ एंटी मार्कोनिकॉफ रूल होता है, उसमें क्या होता है इससे अपोजिट हो जाता है। तो बस इतना ही थोड़ा बहुत रूल याद रखना है आपको, इसमें कोई मैकेनिज्म नहीं करना है। कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी का क्या ऑर्डर होता है, कार्बोनाइन की स्टेबिलिटी का क्या ऑर्डर होता है। उसके बाद फिनोल, वेनाइलिक, एनाइलिक, भैया आपको पता होंगे जो केमिस्ट्री वाले हैं। लेकिन देखो मैंने भी इतना याद हो गया मेरे को क्लास लेते लेते। मैम एक नंबर पढ़ाती है, मैं बिल्कुल सुपर ऑसम जिसे बोलते हैं ना, बट बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा। तो ये क्लासेस मैं सुबह उठते केमिस्ट्री की इसलिए ले रही हूँ क्योंकि अब जो हमारी क्लासेस का टाइम टेबल है ना वो बदल गया कोचिंग का, वो हो गया उनका शाम का, मतलब एक क्लास आती है चार साढ़े चार के राउंड और एक आती है साढ़े छः।
तो उसके बाद फिर रिकॉर्डेड फॉर्म में मैं लेती हूँ तो रिकॉर्डेड में पहले तो वो क्लास चलेगी, उसके एक घंटे बाद वो रिकॉर्ड होगी। तो यानी कि कहीं जाके वो दस ग्यारह बजे तक मतलब क्लासेस आ पाती हैं, मेरी लास्ट वाली क्लास तो बायो वाली। तो इस वजह से ना थोड़ा सा मतलब क्लास रात को नहीं हो पा रही कंप्लीट। तो एक क्लास मैंने सोचा अभी सुबह ले लेती हूँ, और केमिस्ट्री की तो वैसे भी मेरी पेंडिंग चली हुई है, दो तीन क्लास बची हुई हैं, तो इसलिए मैंने सोचा सुबह पहले यही लेती हूँ। फिर कुछ लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि रिवीजन कब करते हो, तो रिवीजन भाई करनी है। मैंने चंडीगढ़ टीजीटी का भी सिलेबस का टाइम टेबल बनाया था थोड़ा, मतलब सिलेबस को डिस्ट्रीब्यूट किया, अभी टाइम टेबल नहीं बनाया, उसका प्रिंट निकालने के बाद आपको दिखाऊंगी। टाइम टेबल अभी करूँगी तो मुझे ये ये वीक और चाहिए, फिर मैं सुबह की रिवीजन स्टार्ट करती हूँ भाई। इस इस वीक और मैं नहीं कर रही क्योंकि जो है ना अभी सिलेबस नहीं हो पा रहा है, सिलेबस भी तो पहले करना है। अप्रैल अप्रैल में तो हमारी कोचिंग का कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस सब्जेक्ट का भी, फिर तो प्रॉपर रिवीजन ही करनी है। और पेपर यूँ मान लीजिए जुलाई से पहले नहीं होगा टीजीटी का, क्योंकि अभी पीआरटी की भी वैकेंसी नहीं आई और इलेक्शन भी है बीच में, तो पहले वैकेंसी पूरी होगी उसके बाद कहीं पेपर होंगे, और पेपर पहले होगा पीजीटी का। तो इसीलिए अभी तो टाइम है हमारे पास, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि भाई जुलाई से पहले तो होगा नहीं, तो आपके पास अप्रैल अप्रैल और लगा लो कि हमारा कोचिंग में सिलेबस। और आप लोग भी कहाँ से कोचिंग ले रहे हो, कहीं जहाँ से भी ले रहे हो वहाँ भी कोचिंग में चल ही रहा होगा, और खुद भी कर रहे होगे तो एनसीईआरटी करनी है सब्जेक्ट में। तो जो घर बैठे हैं तैयारी कर सकते हैं, देखो उनके पास तो ऑप्शन है कि एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ ले, लेकिन हम क्या करें भाई, पूरा दिन तो लैब में लग जाता है, तो क्या ही कर सकते हैं। इसलिए जो है मैं अपना यहाँ से क्लास कर लेती। तो आज जो है हमारी ये केमिस्ट्री की क्लास थी, सुबह सुबह मैंने ये ली, इसमें मुझे यूँ मान लीजिए बच गए थे पौने आठ। जो है मैं आपको अभी टाइम भी दिखा दूँगी एक बार, यहाँ पर जो है क्लास कंप्लीट हो जाए उसके बाद मैं आपको जो है टाइम भी दिखाऊंगी। फ़ोन में जो है पीडीएफ चला लेती हूँ मैं, क्योंकि पहले आपको मतलब फ़ोन में पीडीएफ होता तो आइडिया रहता है कि आगे क्या होगा क्या नहीं। तो वैसे तो मैं पीडीएफ से भी समझ जाती हूँ क्योंकि पढ़ी हुई हैं सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी थोड़ा यूँ स्पीड अप करके मैम वाला भी देख लेती हूँ। तो सुबह सुबह मैंने सोचा कि करते हैं शुरू, सुबह उठना ज़रूरी है भाई, सुबह भी और रात को टाइम पे सोना भी, लेकिन रात को टाइम पे कहाँ सोया जा रहा है, अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ, पौने दो हो चुके हैं। और फिर सुबह भी उठने का तो सर में दर्द अपने आप ही होता है, दिन में आपको कोई रेस्ट मिलता नहीं है, मतलब ऐसे क्या ही करें, पर क्या कर सकते हैं, हमारा स्ट्रगल भी एक अलग ही लेवल का स्ट्रगल होता है भाई, कोई नहीं समझ सकता इस स्ट्रगल को सच में। सिर्फ एक जॉब के बेसिस पे ही जज होते हैं हमारे जैसे बैकग्राउंड में, तो आप लोगों को पता ही होगा जो तैयारी कर रहे हैं, एक जॉब के बेसिस पे ही जज कर लेते हैं इंसान, लेकिन कर रहे हैं अपनी तैयारी भाई। और आप लोगों की कैसी तैयारी चल रही है आप भी बताना ज़रूर कमेंट सेक्शन में। कुछ तो मुझसे पूछ रहे थे कि एमएससी वगैरह के लिए भी पूछ रहे थे कि भाई कोचिंग वगैरह नेट के लिए, तो नेट जेआरएफ के लिए देखो सबसे बेस्ट है जिया सराय। अगर आपको ऑफलाइन कोचिंग लेनी है तो बेशक से उनके सेंटर जीटीबी नगर में भी खुल गए हों और जगह भी हैं, और ऑनलाइन भी बहुत सारे बैच हैं। लेकिन भाई जहाँ तक मैंने देखा है, मैं फिजिक्स से थी तो Career Endeavour is the best, physics institute भी बेस्ट था, लेकिन वो फिजिक्स का ओनली। तो आप कर सकते हो, वहाँ पे पाथ फाइंडर वगैरह भी हैं, बायो के हैं, केमिस्ट्री के भी कुछ नाम से हैं, कैम जोन कुछ ऐसा नाम सा भी है, वो भी बढ़िया है। तो काफ़ी है वहाँ पे, आप एक बार जाके ना विज़िट करो जिया सराय में। तो जिया सराय में जाओगे ना, वहाँ पर आपको आराम से आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे सारा पीएचडी का ही है, पीएचडी की कोचिंग है और कुछ कोचिंग नहीं है वहाँ पे। तो वहाँ पे सारा सब कुछ आपका यही रहेगा, वहाँ पे सारे बच्चे ही आपको इस लेवल के मिलेंगे, लाइब्रेरी वगैरह में भी और कहीं भी, तो वो आपको इससे ज़्यादा गाइड कर पाएंगे। क्योंकि अब तो मुझे काफ़ी टाइम हो गया, मेरी पीएचडी कंप्लीशन पे है, तो मुझे कोचिंग ले हो गया अभी तो यूँ मान लीजिए चार चार पाँच साल हो गए हैं, क्योंकि मेरी पीएचडी कंप्लीट होने वाली है और पीएचडी पाँच साल की होती है अप्रोक्स ऑन एन एवरेज अगर आप लेके चलो तो एक्सपेरिमेंटल। तो यहाँ पे अभी मेरा चार साल पूरे हो गए हैं। तब ये देखो मैं आपको टाइम दिखा देती हूँ, क्लास हो गई है, पौने आठ का टाइम हो गया है। अब मैंने सोचा लंच में क्या ही बनाऊँ, तो लंच में आज मैंने बनाए थे राइस ही बना लिए थे। तो ये देखो राइस मैंने इतने रख दिए थे। फिर मैं नहाने चली गई थी, क्योंकि इस कढ़ाई का ये फ़ायदा कितने मैं नहा के आऊँ इतने ये बने मिलते हैं। और उसके बाद मैंने ब्रेकफास्ट में ले लिए थे ये ओट्स कल लेके आई थी, ये मूसली वगैरह, और ये राइस थोड़े से बच गए थे तो मैंने बाउल में निकाल दिया, वैसे मैंने खाए नहीं है ब्रेकफास्ट में। और ये मैंने टिफ़िन भर लिया था अपना लंच के लिए। तो ये मैंने राइस बना लिए थे। सुबह तो मेरा पेट सा ऐसा ही था कि भाई मैंने राइस क्यों बनाए, मैं क्या ही करूँगी बना के, क्योंकि पेट भरा भरा था। फिर मैं निकल गई कॉलेज के लिए, लेकिन जब मेरे को भूख लगी ना लंच में, तब मुझे समझ में आया मैंने राइस ठीक बनाए। तो ऐसा होता है भाई। देखो ये मेरी लैब है, यहाँ पे मैं राइस खा रही थी, तब समझ में आई मुझे राइस की कीमत, कि राइस की कीमत क्या है। उसके बाद भाई फिर आरती का फास्ट था तो हम चले गए थे चाय पीने के लिए। फिर यहाँ पे एक दो हमने वीडियो शूट कर ली थी, ये काफ़ी अच्छी बिल्डिंग है। फिर वही शाम के हो गए थे, पाँच बजे का टाइम हो गया था, कुछ खाने का मन कर रहा था, लेकिन आरती का फास्ट था तो हमने मंगाए बर्गर, मोहित ने और मैंने बर्गर और ये फ्रेंच फ्राइज़ या पता नहीं क्या विंग्स वगैरह था कुछ, लेकिन अच्छे नहीं थे भाई, आलू वाले तो बड़े बकवास थे, बर्गर ठीक थे। देखो ये क्या आए हैं, ये सिक्सटी नाइन रुपीज़ के हैं, कभी मत मंगवाना बर्गर क्लब से, सिर्फ इसके बर्गर ठीक थे, ये बहुत घटिया, सिर्फ आलू बॉयल कर रखे थे। फिर हम आगे लैब बंद करके देखो ये बाहर का मौसम मस्त। आते मैंने बनाई चाय, बिस्किट रस और थोड़े थोड़े नमकीन के आइटम्स रखे। ये आइटम इसलिए जचाए ताकि मैं हर किसी को टेस्ट कर सकूं। ये देखो आठ बजने वाले हैं, आठ बजने में छः ही मिनट रहती हैं। तो उसके बाद जो है मैंने अपनी करी पढ़ाई शुरू। फिर मैंने ली अपने पीसीबी की क्लास जो बची हुई थी मेरी, जो आज की क्लास थी। तो यहाँ पे देखो मैंने अपनी जल्दी से क्लासेस जो है वो लेना शुरू कर दिया, क्योंकि अभी जो है क्लास पहले चल रही थी बायो की, बायो फिजिक्स केमिस्ट्री। तो बायो में जो आज टॉपिक चला हुआ था वो चला हुआ था रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन बेसिकली सभी को आता ही होता है, क्योंकि ये टेंथ तक का लेवल ही होता है ए सेक्सुअल सेक्सुअल। तो ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सर ने कराया था, जिसमें अमीबा, हाइड्रा, फ्रेगमेंटेशन, ये सब कुछ जो भी होता है, बाइनरी फिशन, तो ये चीज़ें जो है सर ने कराई थी, काफ़ी मतलब सही है, अच्छा कराते हैं सर भी, बहुत अच्छा कराते हैं। जिसे कोचिंग लेनी है वो ले सकते हैं, मुझे तो अच्छा लगता है। वैसे मतलब ये है कि टीचर देखो हर कोई अपनी तरफ से बेस्ट ही कराता है, तो आप जहाँ से भी पढ़ रहे हो ना ये मानो बेस्ट है, क्योंकि सिलेबस घुमा फिरा के वही होता है। बस आपको ये होता है कि याद करो उसको, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो। क्योंकि अभी जो है ना मैं एक बार ये सिलेबस कवर करते ही और अभी सुबह की रूटीन पे जो है नेक्स्ट वीक से ट्राई करूँगी कि रिवीजन ही स्टार्ट कर दे, क्योंकि रिवीजन भी बहुत ज़्यादा है। पेपर में ये डिपेंड नहीं करता कि आपने क्या पढ़ा है क्या नहीं, लेकिन आपको याद कितना रहता है वो मैटर करता है। तो इसीलिए आपको जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा याद करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए एज़ कंपेयर टू कि आप टीचर को बदलो या और कुछ। तो मेरा तो मानना यही रहता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रैक्टिस करो। तो बायो में तो आज यही सब हुआ था, मैंने आपको बता दिया। इससे पहले जो टॉपिक था उसमें थोड़ा सा बचा हुआ था, वो क्या करा रहे थे सर लास्ट वाले टॉपिक में जो सर ने कराया था, इससे पहले वो करवाया था बॉडी की बोन्स वगैरह का कराया था। तो बोन्स वगैरह में आज वो बच गए थे जॉइंट्स की, भाई जॉइंट्स आपके कितने टाइप के होते हैं, तो ये बॉल एंड सॉकेट जॉइंट वगैरह, तो ये जॉइंट्स का भी बता दिया था क्योंकि जॉइंट्स का हमें थोड़ा ही करना था, ज़्यादा करना नहीं है। तो रिप्रोडक्शन अभी फुल जो है बॉडी वाला, ह्यूमन साइकोलॉजी क्या होता है ये, ह्यूमन साइकोलॉजी कुछ शायद होता है भाई, पक्का नहीं पता, देखो ह्यूमन फिजियोलॉजी, हाँ ये वर्ड होता है भाई, क्योंकि मैं बायो से नहीं हूँ ना इसलिए तो थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाती है। चलो भाई ठीक है, मिलते हैं कल फिर से एक नए मिनी व्लॉग के साथ। व्लॉग अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। अपनी जर्नी को याद रखेंगे ना फिर हम लोग कि हाँ हमने मिल के तैयारी की थी, सबका सिलेक्शन होगा। सोते हैं अभी तो मैं चोकोस खा लेती हूँ पहले, क्योंकि मुझे लगी भूख, फिर सोऊंगी मैं। तो चलो ठीक है, good night, bye bye, take care, all the best. देखो चांद सितारे वाले Chocos. Thank you for watching the vlog.